Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ इस कवर का यूज। तो ये है, आप लोगों ने थंबनेल में देख ही लिया होगा, कंबल का कवर है, बड़े साइज का जो कंबल आता है ना इस कवर में, वो वाला है। तो ये बिल्कुल कोई भी काम का नहीं है, अभी फेंकने लायक हो गया था। अब मैंने सोचा इसको फेंकने से तो अच्छा हम ऐसे कुछ आइडिया बनाएं जो कि आप लोगों के भी काम में आए और मेरे भी काम में आ जाए। तो चलिए वही आइडिया आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। एक ही वीडियो में दो आइडिया हैं, बहुत ही प्यारे प्यारे से हैं और भी आइडिया आप इसमें से बना सकते हो, लेकिन मैं केवल दो ही आइडिया इसमें वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। और अगर आप लोगों को हमारे ये आइडिया पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को प्रेस जरूर कर लेना, क्योंकि मैं आप लोग के साथ अच्छे अच्छे आइडिया शेयर करती रहती हूँ। तो हमने वीडियो को तो स्टार्ट कर ही दिया है। अब देखिए जो ऊपर की जो पॉलीथिन थी ना वो मैंने निकाल दिया, इसमें जो डोरी वगैरह लगी हुई थी वो भी हमें निकाल लेनी है, वो भी हमारे काम में आ जाएंगी। और इसकी जो जिप है ना वो बहुत ही ज़्यादा लंबी है, आप इससे कम से कम दो तीन बैग बना सकते हो अगर आप छोटे-छोटे बैग बना रहे हो तो। अगर आप बड़े साइज का बना रहे हो फिर भी दो बैग तो कम से कम बन ही जाएंगे। अब देखिए इतनी बड़ी चैन इसमें से निकली हुई है, दो इसमें रनर हैं, उनका भी आप यूज कर सकते हो, लेकिन इस वीडियो में मैं कुछ नहीं बना रही हूँ इसमें से चैन वाला। लेकिन जो पॉलीथीन है ना दो, दोनों साइड की, उसका ही मैं कुछ बनाने वाली हूँ। तो कोई भी आपको इस तरीके से कपड़ा लेना है और इससे करीब दो दो इंच करीब साइड से एक्स्ट्रा लेते हुए कट कर देना है कपड़े को। और इस तरीके से देखिए आलपिन की सहायता से, या फिर आपके पास आलपिन ना हो तो आप कच्चा कर सकते हो सुई धागे की मदद से, या फिर आप डायरेक्ट सिलाई भी लगा सकते हो, जैसे भी आप अपने सुविधा के अनुसार करना चाहो वैसे आप कर सकते हो। तो देखिए चारों तरफ से मैं इसको आलपिन की सहायता से अटैच कर दूंगी ताकि सिलाई लगाते वक्त ये इधर उधर ना हिले, क्योंकि पॉलीथीन है, अगर हम डायरेक्ट सिलाई लगाएंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा मतलब कभी इधर खिसकेगी कभी इधर खिसकेगी, नाचेगी ये। तो इसीलिए आपको एक ही जगह बैठाने के लिए इसको थोड़ा सा सेट कर लेना है पहले। अब सेट करने के बाद में फोल्ड करते हुए मैंने सेट कर दिया चारों साइड से, और चारों साइड से ही जहाँ जहाँ से हमने सेट किया चारों साइड से वहीं पे आपको सिलाई लगा देनी है इसके ऊपर से। और बीच में आप सिलाई लगाना चाहो तो लगा सकते हो, नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं है। तो मैंने भी नहीं लगाई है, केवल एक ही सिलाई से हमारा ये काम हो जाएगा। अब देखिए मैंने इस तरीके से चारों साइड में इसमें सिलाई लगा ली है और फिर इसको हम देखिए आगे का काम करेंगे। अब देखिए इस जो बचा हुआ कपड़ा है इसमें से मैं दो पट्टियां और कट करूंगी, करीब डेढ़ डेढ़ इंच या एक एक डेढ़ डेढ़ इंच की आपको पट्टियां कट करके फोल्ड करके सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगाने के बाद में आपको दो कॉर्नर पर जो चौड़ा वाला हिस्सा है उधर आपको दोनों कोनों पर एक एक सिलाई लगाते हुए अच्छी तरीके से इन डोरियों को सेट कर देना है।
और इसी में से एक डोरी और मैं छोटी सी कट करूँगी, करीब दो तीन इंच तीन इंच करीब की सी, और उस डोरी को मैं बीच सेंटर में सेट कर दूँगी। तो अभी इसका पता चलेगा कि ये क्या बनने वाला है। बहुत ही प्यारा सा आइडिया है, हर किसी के काम में आएगा। और देखिए इस तरीके से हमारी ये बन के ready हो चुका है। और ये देखिए मैंने ये बनाया है, जब भी हम बर्तन वगैरह साफ़ करते हैं या फिर किचन में कोई भी ऐसा खाना पीना बनाते हैं तो गीले वगैरह सर्दियों में ना सबसे ज़्यादा आलस आता है जब हमारे कपड़े गीले हो जाते हैं। तो आप इसे इस तरीके से पेट पर बांध लीजिए और आराम से आप काम कीजिए, ना ही आपके कपड़े गंदे होंगे और ना ही आपके कपड़े गीले होंगे। तो यहाँ पर देखिए जब भी आप काम कर रहे हो किचन में तो आप इसे बांध के काम कर सकते हो। और ये वाटर प्रूफ हो चुका है पूरा तर, पूरे तरीके से, और क्योंकि हमने इसमें पॉलीथीन का यूज किया है और ना ही इसमें से पार जो है पानी जाएगा, क्योंकि हमने इसमें बीच में कोई भी सिलाई वगैरह भी नहीं लगाई है और बीच में हैंगर भी लगाया है लटकाने के लिए। और देखिए जो बची हुई दूसरी वाली साइड है, ये दूसरा आइडिया है हमारा, तो ये दूसरी वाली साइड है पॉलीथीन की, उसको हमने इस तरीके से चार्लर फोल्ड किया। इसमें आपको कुछ नहीं करना है, केवल कट करना है और काम करना है। तो आप इसे अपने साइज का, अपने हिसाब से जैसे भी आप जिस शेप में इसको कट करना चाहते हो उस शेप में आप इसे कट कर सकते हो। इसमें इस शेप, इसको आप जो है फ्लावर वगैरह के शेप में भी कट करके कहीं भी रख सकते हो और इस पर सामान रख सकते हो, जो भी जहाँ भी गंदगी हो जाती है ना वहाँ पे आप रख सकते हो। तो मैं खासकर एक जगह है जहाँ के लिए बना रही हूँ और मुझे उसके लिए ज़रूरत भी थी और मुझे उसकी जगह पे एक कपड़ा रखना पड़ रहा था, लेकिन अब इसको रख दूंगी तो और किसी कपड़े की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब देखिए इस पे आप कपड़ा भी लगा सकते हो अगर आप पॉलीथीन के ऊपर से इस कपड़े को लगाना चाहो तो। लेकिन जो देखिए आलू है ना, आजकल मिट्टी बहुत आ रही है, मिट्टी तो हमेशा ही आती है आलूओं में। तो हम इन आलूओं को कहीं भी रखते हैं ना तो बहुत ही ज़्यादा गंदा हो जाता है। तो मैं देखिए इस तरीके से कपड़ा रख देती थी, लेकिन अब मैंने पॉलीथीन कट करके रख दी। इस तरीके से भी आप इसे यूज।